गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हमारा हिंदी व्याकरण का पीरियड है और आज हम पढ़ेंगे पाठ सोलह क्रिया विशेषण। इंग्लिश में कहते हैं एडवर्ब। यहाँ पे आपको कुछ वाक्य दिख रहे होंगे, जैसे थोड़ा खा लो, आप आगे आगे चलिए, वह दिन भर पढ़ता रहा, काफी खा लिया, अब उठो, कछुआ धीरे धीरे चलता है, खरगोश तेज दौड़ता है। तो यहाँ पे खा लो क्या है? क्रिया। चलिए क्रिया, पढ़ता रहा क्रिया, खा लिया क्रिया, चलता है क्रिया, दौड़ता है ये भी क्रिया है। लेकिन उससे उन इन क्रिया शब्दों से पहले कुछ दूसरे शब्द लिखे, जैसे थोड़ा। तो क्रिया से पहले थोड़ा शब्द क्या बता रहा है? थोड़ा खा लो। कितना खा लो? थोड़ा खा लो। तो ये खा लो की विशेषता थोड़ा से प्रकट हो रही है। आप आगे आगे चलिए, तो चलिए, चलिए को, चलिए की विशेषता किससे पता चल रही है? आगे आगे से। पढ़ता रहा, कब कितना पढ़ता रहा? दिन भर पढ़ता रहा। खा लिया, कितना खा लिया? काफी। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जिस शब्द से क्रिया की विशेषता जानी जाती है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। कालवाचक क्रिया विशेषण क्या है? जैसे कि जो समय बताते हैं, जिस क्रिया विशेषण से क्रिया के काल का पता चले, अर्थात उसके समय का पता चले, उसे हम कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे वह दिन भर सोता रहता है, सोता रहता है को किससे बताया है? दिन भर, तो ये समय बता रहा है। अगला है स्थानवाचक विशेषण। जिस क्रिया विशेषण से क्रिया के होने के स्थान का बोध हो उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे कहाँ बैठे हो। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, जो क्रिया विशेषण क्रिया पद का परिमाण जिस अर्थात माप तोल प्रकट करते हैं उसे हम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे उतना खाओ जितना आवश्यक हो, थोड़ा पढ़ो बहुत सीखो, तो ये क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अगला है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति या ढंग का बोध हो कि वो किस प्रकार से हो रहा है। जैसे कछुआ कैसे चल रहा है? धीरे धीरे, कछुआ धीरे धीरे चलता है। खरगोश तेज दौड़ता है। तो कार्य के होने के ढंग का पता चलता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। I hope आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो आपको इसको वापस से रीड करना है और इसके जो एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर्स हैं वो आपको स्वयं से करना है, प्रश्नोत्तर स्वयं से लिखना है, कॉपी कंप्लीट करनी है और उसकी फोटो आपको ग्रुप में सेंड करना है। Have a nice day.